हेलो दोस्तों, SHAKTI PHARMA YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप Government Pharmacist Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हम आपके लिए लेकर आए हैं वेरियस Government Pharmacist Exam की MCQ Series. दोस्तों, जिसके अंतर्गत हम आपको वेरियस Government Pharmacist Exam जैसे कि ITBP ASI pharmacist exam, CRPF ASI pharmacist exam, DSSSB pharmacist exam, ESIC pharmacist exam, AIIMS pharmacist exam and जितने भी ऑल स्टेट Pharmacist Exam होते हैं उन सभी में आए हुए प्रीवियस ईयर MCQ को कराने वाले हैं विद हिंदी एक्सप्लेनेशन। दोस्तों, अगर आप एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं तो आपको पता ही होगा कि सभी Pharmacist Exam का सिलेबस लगभग एक जैसा ही होता है। तो दोस्तों, ये MCQ Series आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। दोस्तों, MCQ Series के अंतर्गत जो MCQ हम आपको कराने वाले हैं ये सभी Pharmacist Exam की दृष्टि से आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। सो प्लीज़ दोस्तों, नोट ज़रूर करते रहिएगा ताकि एग्ज़ाम टाइम पर आप क्विकली रिवीजन कर सकें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अब हम बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं आज की MCQ series. Question number 21, leukotriene receptor antagonist used in allergic cough is. Allergic खांसी में इस्तेमाल किए जाने वाला ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है। Option A rofecoxib, option B theophylline, option C losartan and option D montelukast. हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी मॉन्टेलुकास्ट। चलिए दोस्तों, अब ऑप्शंस के बारे में देखते हैं। दोस्तों, ये है रोफिकॉक्सिब। रोफिकॉक्सिब क्या है दोस्तों? ये नसेट्स ड्रग होती है, याद रखिएगा। ये क्या है? नसेट्स ड्रग होती है, नोट कर लीजिएगा, नसेट्स। नसेट्स दोस्तों आपको पता ही है, non steroidal anti inflammatory drugs. और जितनी भी दोस्तों नसेट्स होती हैं ये कॉक्स टू इनहिबिटर्स होती हैं, ये भी नोट कर लीजिएगा। और थियोफाइलिन, दोस्तों जो थियोफाइलिन है ये ब्रोंकोडायलेटर्स होती है, ये भी नोट कर लीजिएगा, ब्रोंकोडायलेटर्स, ठीक, ये भी आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। थियोफाइलिन ब्रोंकोडायलेटर्स होती है और bronchodilators use to asthma, asthma में यूज़ किए जाते हैं दोस्तों ब्रोंकोडायलेटर्स। अच्छा, लोसार्टेन आपको पता ही होगा दोस्तों, जो लोसार्टेन है हमारी ये क्या है? एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग है, इसको भी नोट कर लीजिएगा, एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग, ठीक, ये हमारी एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग है, ठीक, क्लियर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
Question number 22, Red man syndrome is associated with which of the following drug? Red man syndrome निम्नलिखित में से किस दवा से संबंधित है? Option A vancomycin, option B linezolid, option C azithromycin and option D rifamycin. तो, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी वैंकोमाइसिन। दोस्तों लिनिजोलिड, लिनिजोलिड एक एंटीबायोटिक होती है। लिनिजोलिड एक एंटीबायोटिक्स है use to treat severe bacterial infection. ठीक है, ये एंटीबायोटिक है जिसका यूज़ हम सीरियस बैक्टीरियल इन्फेक्शन में करते हैं, सीरियस बैक्टीरियल इन्फेक्शन। ठीक, अच्छा एजिथ्रोमाइसिन आपको पता ही है, ये एक मैक्रोलिड एंटीबायोटिक है, नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये मैक्रोलिड एंटीबायोटिक, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है एजिथ्रोमाइसिन के बारे में, तो याद रखिएगा azithromycin is a macrolide antibiotic. और रिफामाइसिन, रिफामाइसिन दोस्तों इसका यूजेज जो होता है, rifamycin is use to treat travellers diarrhoea. इसका यूजेज हम ट्रे-, ट्रेवलर्स डायरिया में करते हैं, नोट करिएगा इसको भी, ट्रेवलर्स डायरिया। ठीक है, ट्रेवलर्स डायरिया नोट कर लीजिए। और दोस्तों जो ट्रेवलर्स डायरिया है that is caused by bacteria E coli, याद रखिएगा travellers diarrhoea caused by E coli. ठीक, याद रखिएगा ई कोली एक बैक्टीरिया है, ई कोली मीन्स होता है दोस्तों एस्चेरिचिया कोली। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है 23, vitamin tablet are generally formulated as. Vitamin की गोलियां आमतौर पर तैयार की जाती हैं। Option A hypodermic tablets, option B sublingual tablets, option C effervescent tablets and option D chewable tablets. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी यानी च्यूएबल टैबलेट्स। दोस्तों सबलिंगुअल टैबलेट्स जो होती हैं ये क्या होती हैं? Sublingual tablets are tablets, uh, placed under the tongue. याद रखिएगा ये जो हमारी सबलिंगुअल टैबलेट होती हैं क्या करते हैं हम इन्हें, इनको हम under placed under the tongue, note कर लीजिए, placed under the tongue, placed under the tongue यानी जीभ के नीचे रखते हैं और ये डिज़ोल्व हो जाती हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल नाइट्रोग्लाइसरीन, नाइट्रोग्लाइसरीन हमारी जो है वो सबलिंगुअल टैबलेट है, याद रखिएगा दोस्तों। ठीक, और नेक्स्ट है हमारी इफरवेसेंट। इफरवेसेंट टैबलेट जो होती हैं दोस्तों ये अब जब हम बेसिकली इन्हें पानी में घोलते हैं तो ये कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करती हैं। याद रखना, ये क्या करती हैं हमारी, जब वाटर में इनको घोलते हैं तो ये carbon dioxide C O two release करती हैं, याद रखिएगा, रिलीज़ करती हैं। और इसका एग्जाम्पल क्या है इफरवेसेंट टैबलेट का? एस्प्रिन। एस्प्रिन जो है हमारी वो इफरवेसेंट टैबलेट होती है, नोट कर लीजिए, ठीक है। और च्यूएबल टैबलेट्स के बारे में दोस्तों आपको पता ही है, ये टैबलेट हम माउथ में चबाने के बाद स्वालो कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि विटामिन सी की लिमसी टैबलेट आती है वो च्यूएबल टैबलेट है, और विटामिन डी की जो टैबलेट्स आती हैं वो भी च्यूएबल टैबलेट्स आती हैं ज़्यादातर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number twenty four, zinc chloride is used as. Zinc chloride के रूप में प्रयोग किया जाता है। Option A antibacterial, option B astringent, option C preservative and option D none. तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी एस्ट्रिंजेंट। तो दोस्तों याद रखिएगा zinc chloride is used as astringent. अच्छा दोस्तों ये बताइए एंटीबैक्टीरियल क्या होता है? तो याद रखिएगा antibacterial are agent that kills bacteria. Antibacterial का काम क्या होता है? किल्स बैक्टीरिया, याद रख, नोट कर लीजिएगा, किल्स बैक्टीरिया, ठीक है। Antibacterial are agent that kills bacteria. और एस्ट्रिंजेंट, एस्ट्रिंजेंट दोस्तों आपको पता ही है, astringent are the substance which PPT the proteins. तो ये एस्ट्रिंजेंट क्या करता है, ये पीपीटी यानी प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट द प्रोटीन्स, ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको भी, ठीक है। Astringent are the substance which precipitates the proteins. और प्रिजर्वेटिव्स का काम क्या होता है दोस्तों, याद रखिएगा, preservatives is a chemical substance use to preserve food और other material from decomposition. Means that कि दोस्तों जो प्रिजर्वेटिव होती है एक तरीके का रसायन होता है जो कि फूड को प्रिजर्व करता है और अदर मटेरियल को ख़राब होने से बचाता है, ठीक है। तो इसलिए हम फूड्स में प्रिजर्वेटिव एड्स करते हैं और मेडिसिन्स में प्रिजर्वेटिव एड्स करते हैं ताकि वो ख़राब ना हो, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है twenty five, baking soda is common name of. Baking soda किसका सामान्य नाम है? Option A sodium carbonate, option B sodium bicarbonate, option C magnesium sulphate, option D sodium hydroxide. तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी सोडियम बाइकार्बोनेट। तो याद रखिएगा sodium bicarbonate also known as baking soda.
अच्छा, सोडियम कार्बोनेट जो होता है इसका नाम बताइए, इसको क्या कहते हैं, किस नाम से जानते हैं हम? तो याद रखिएगा सोडियम कार्बोनेट यानी N A two C O three is also known as washing soda. Note कर लीजिएगा, वॉशिंग सोडा। ठीक, sodium carbonate is also known as washing soda. और magnesium sulphate, magnesium sulphate is also known as Epsom salt, ये भी आप नोट करिएगा, एप्सम साल्ट। ठीक, अच्छा, सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी N O H also known as sodium hydroxide होता है हमारा कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा। ठीक, एक बार रिपीट कर लेते हैं, sodium carbonate also known as washing soda और सोडियम बाइकार्बोनेट आपको पता ही है बेकिंग सोडा, और magnesium sulphate is also known as Epsom salt. ठीक है, एप्सम साल्ट। और सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी N O N A O H is also known as caustic soda. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 26, xerophthalmia is due to the deficiency of. Xerophthalmia किसकी कमी के कारण होता है? Option A vitamin D, option B vitamin C, option C vitamin B one and option D vitamin A. तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी विटामिन ए। अच्छा दोस्तों, ये बताइए विटामिन डी का केमिकल नेम बताइए। तो विटामिन डी का केमिकल नेम होता है हमारा कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल। और विटामिन सी का होता है एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड। ठीक, और विटामिन बी वन का होता है थायमीन। ठीक, नोट कर लीजिएगा, विटामिन बी वन का है थायमीन। और विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है ये आप कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों कैल्सीफेरॉल की कमी से कौन सा रोग होता है तो ये भी नोट कर लीजिएगा। कैल्सीफेरॉल की कमी से रिकेट्स और ओस्टोमलेशिया रोग होते हैं। और एस्कॉर्बिक एसिड यानी विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। और विटामिन बी वन यानी थायमीन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। और विटामिन ए यानी इसका केमिकल नेम आपको कमेंट करना है। और ये तो पता ही है आपको, इसकी कमी से जीरोप्थैल्मिया या नाइट ब्लाइंडनेस भी इसी की कमी से होता है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 27, list of drug which is to be marketed under generic names only. औषधियों की सूची जिनका केवल जेनरिक नाम से विपणन किया जाना है। Option A schedule U, option B schedule B, option C schedule W and option D schedule X. तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी शेड्यूल डब्ल्यू। तो दोस्तों याद रखिएगा, list of drug which is to be marketed under generic names only comes under schedule W, ठीक, याद रखिएगा। अच्छा, शेड्यूल यू, शेड्यूल यू के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों शेड्यूल यू के अंतर्गत क्या आता है? एना-, एनालिटिकल रिकॉर्ड्स ऑफ ड्रग। इसके अंदर क्या आता है? एनालिटिकल रिकॉर्ड्स ऑफ ड्रग, ठीक, नोट कर लीजिए। शेड्यूल यू के अंतर्गत क्या आता है? एनालिटिकल रिकॉर्ड्स ऑफ ड्रग। और शेड्यूल बी के अंतर्गत क्या आता है? लिस्ट ऑफ पेटेंट मेडिसिन्स। इसके अंतर्गत हमारी लिस्ट ऑफ पेटेंट मेडिसिन्स, ठीक, लिस्ट ऑफ पेटेंट मेडिसिन्स, इसके अंतर्गत जो पेटेंट मेडिसिन्स हैं उनकी लिस्ट आती है। और schedule W under generic names आते हैं। और शेड्यूल एक्स के अंतर्गत दोस्तों नारकोटिक एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस आते हैं, ठीक है, नारकोटिक एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस आते हैं, ठीक, नोट कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 28, anaphylaxis reaction is due to which antibody. जो एनाफाइलेक्सिस प्रतिक्रिया होती है किस एंटीबॉडी के कारण होती है? Option A IgA, option B IgD, option C IgE and option D IgG. तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी आईजीई यानी इम्यूनोग्लोबिन ई। अच्छा दोस्तों ये बताइएगा जो एनाफाइलेक्सिस रिएक्शन होती है ये क्या होती है? तो दोस्तों नोट कर लीजिएगा, anaphylaxis is a severe allergic reaction that needs to be treated right away. तो जो एनाफाइलेक्सिस प्रतिक्रिया होती है एक सीवियर एलर्जिक रिएक्शन होती है जिसको हमें जल्दी से ट्रीट करना होता है, नहीं तो पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। और दोस्तों इसके ट्रीटमेंट में हम क्या यूज़ करते हैं, जब एना अचानक से एनाफाइलेक्सिस रिएक्शन हो जाती है तो हम इसके ट्रीटमेंट में एड्रीनालिन इंजेक्शन का प्रयोग करते हैं। ये भी आप नोट कर लीजिएगा, एड्रीनालिन इंजेक्शन का यूज़ करते हैं हम। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
Question number 29, varicella zoster is the causative organism for. Varicella zoster के लिए प्रेरक जीव है। Option A herpes, option B syphilis, option C typhoid and option D filaria. तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी हर्पीस। तो याद रखिएगा दोस्तों, herpes is caused by varicella zoster. अच्छा ये बताइए सिफिलिस का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या है? सिफिलिस का कई बार आपको बता चुके हैं, एक बार फिर बता देते हैं, नोट कर लीजिएगा। Syphilis is caused by Treponema pallidum. दोस्तों आप इनको जितनी बार रिपीट करेंगे उतना ही आपको याद होंगे। तो क्या है सिफिलिस का? ट्रेपोनेमा पालिडम, नोट कर लीजिएगा इसको। और टाइफाइड आपको पता ही है, लेकिन फिर भी हम रिपीट करेंगे ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। Typhoid is caused by Salmonella typhi, ये भी नोट करिएगा, साल्मोनेला टाइफाई, ठीक। और filaria, filaria is caused by Wuchereria bancrofti, ये भी नोट करिएगा। जितनी बार दोस्तों आप इनको आप नोट करेंगे ना उतना ही अच्छे से आपको याद हो जाएगा, बुचेरिया बैंक्रॉफ्टी, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 30, pyridoxine is the chemical name of. Pyridoxine किसका रासायनिक नाम है? Option A vitamin A, option B vitamin C, option C vitamin B six and option D vitamin B twelve. तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी विटामिन बी सिक्स। तो दोस्तों पायरिडॉक्सिन विटामिन बी सिक्स का केमिकल नाम है। और दोस्तों विटामिन ए का केमिकल नेम रेटिनॉल होता है, नोट कर लीजिएगा रेटिनॉल। और विटामिन सी का एस्कॉर्बिक एसिड होता है, ठीक है, अभी बताया था आपको एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक। और विटामिन बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन हो गया। आ, अच्छा दोस्तों ये बताइएगा विटामिन बी सिक्स की कमी से कौन सा रोग होता है, जल्दी से कमेंट करिएगा। और विटामिन बी टू का केमिकल नेम राइबोफ्लाविन होता है, ये भी आप नोट कर लीजिएगा, राइबोफ्लाविन, ठीक, राइबोफ्लाविन। और आप ये भी बताइएगा कि राइबोफ्लाविन की कमी से यानी बी टू की कमी से कौन सा रोग होता है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। Thank you for watching.